केवल यीशु ही स्वर्ग से उतरा और स्वर्ग को वापस गया। आज की क्लास थोड़ी छोटी है। पिछली आयत में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने चेलों को समझाया था कि यह अवश्य है कि वो घटे और यीशु बढ़े, क्योंकि यीशु परमेश्वर है और हमारे जीवन से महिमा हमेशा परमेश्वर की ही होनी चाहिए, हमारी अपनी नहीं। अपनी महिमा के लिए तो सांसारिक मनुष्य जीता है, सच्चा मसीही नहीं। सांसारिक मनुष्य कैसा होता है? वो जो भी करता है तो कहीं ना कहीं उसके मन में यह रहता है कि लोग मुझे जाने, मेरा नाम ऊपर आए, मेरी प्रसिद्धि हो। लेकिन एक मसीह को ऐसे नहीं सोचना चाहिए, उसका पूरा जीवन परमेश्वर की महिमा के लिए होना चाहिए। तो इससे आगे की जो छह आयतें हैं उनके विषय में ये स्पष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता कि ये आयतें यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने कही हैं या फिर यीशु के शिष्य यूहन्ना ने, जिसने ये सुसमाचार लिखा। तो इस विषय पर विद्वानों में मतभेद है। हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि आगे की जो ये छह आयतें हैं यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की सेवकाई से संबंधित नहीं लगती, बल्कि मसीहत की मूल शिक्षाओं का हिस्सा है। तो बहुत संभव है कि ये आयतें शिष्य यूहन्ना के शब्द हों, बपतिस्मा देने वाले यूहन्ना के नहीं। यूहन्ना तीन इकतीस, जो ऊपर से आता है वह सर्वोत्तम है, जो पृथ्वी से आता है वह पृथ्वी का है और वह पृथ्वी की ही बातें कहता है। जो स्वर्ग से आता है वह सबके ऊपर है। एक होती है स्वर्ग से बुलाहट और दूसरा होता है स्वर्ग से आना। दोनों में अंतर है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की स्वर्ग से बुलाहट थी कि वो मन फिराव का बपतिस्मा दे, लेकिन यीशु तो स्वयं स्वर्ग से आया था। यीशु के इसी दावे पर धर्मगुरु विवाद करते थे कि वो स्वर्ग से आया है, क्योंकि इस दावे का अर्थ था कि यीशु स्वयं को परमेश्वर कह रहा था। यीशु ने कहा यूहन्ना छह अड़तीस में, क्योंकि मैं अपनी इच्छा नहीं वरन अपने भेजने वाले की इच्छा पूरी करने के लिए स्वर्ग से उतरा हूं। स्वर्ग से केवल परमेश्वर ही उतर सकता है और कोई नहीं। तो कोई यहां कहेगा कि शैतान भी तो स्वर्ग से उतरा है। नहीं, शैतान स्वर्ग से उतरा नहीं है, बल्कि उसे स्वर्ग से गिराया गया है। दोनों में अंतर है। केवल यीशु जो परमेश्वर है वही स्वर्ग से उतरा था अब और अपना मिशन पूरा करके वो वापस स्वर्ग चला गया था। क्या था यीशु का मिशन पृथ्वी पर? संपूर्ण मानव जाति के पापों का दंड भुगतने के लिए क्रॉस पर अपना बलिदान देना।
यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला स्वर्ग से नहीं उतरा था और ना ही उसने कभी यह दावा किया था। जितने भी धार्मिक गुरु थे इसराइल के, वे भी सब पृथ्वी के थे। पृथ्वी पर परमेश्वर के जितने भी सेवक हैं, आज भी उनकी बुलाहट स्वर्ग से है, लेकिन उनमें से कोई भी स्वर्ग से नहीं उतरा है, केवल यीशु स्वर्ग से उतरा है। क्योंकि यीशु स्वर्ग से उतरा है, इसलिए उसकी गवाही मतलब उसका संदेश भी स्वर्ग से है और उस पर हम विश्वास कर सकते हैं, उसके संदेश पर। हम सब मनुष्य पृथ्वी के हैं और मसीह में आने से पहले हम सिर्फ पृथ्वी की ही बातें करते थे और घंटों घंटों उसमें बिताते थे, जबकि उनमें से ज़्यादातर बातों का कोई अर्थ भी नहीं होता था, सिर्फ टाइम पास होता था। फिर भी हम बहुत व्यस्त रहते थे उन बातों में। अगर आप अपने जीवन में पीछे पलट कर देखें तो बहुत सारे लोगों के साथ, दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, ऑफिस में, स्कूल में, कॉलेज में हम इधर उधर की बहुत सारी बातें करते थे जिनका कोई खास अर्थ भी नहीं होता था। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे फरवरी के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी फरवरी का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में फरवरी के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p, 240p सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा। 240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए।